जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। एक बात है जो शायद ही दुनिया का कोई देश नहीं जानता होगा, और वो ये कि America आपके आंतरिक मामलों में दखल देगा और ऐसे प्रिटेंड करेगा जैसे कि भैया वही बॉस है और आपके अंदर, घर के अंदर जो चीज़ें चल रही हैं उसके बारे में America को बहुत चिंता है। हालांकि ये करके वो सिर्फ अपने आप को बड़ा भाई दिखाने की कोशिश करता है, जो कि वो बन नहीं पाता, क्योंकि वो एक ऐसा अड़ियल इंसान है जो कि सिर्फ अपने आप को ही सब कुछ समझता है और अपने आगे किसी को कुछ भी नहीं समझता है। अब हालिया समय में जो बात निकलकर सामने आ रही है वो ये है कि America भारत के अंदर चल रहे कुछ मामलों में दखलंदाजी कर रहा है। मतलब चाहे वो लव जिहाद का मामला हो, मीडिया की स्वतंत्रता का मामला हो, कृषि कानूनों का मामला हो, इन सभी मामलों में वो अब दखलंदाजी कर रहा है, जो कि भारत को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है। America के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन बुधवार को दिल्ली में थे। इस दौरान उनकी सबसे मुलाकात हुई। वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले, विदेश मंत्री एस जयशंकर से उनकी मुलाकात हुई और भारत के national security adviser Ajit Doval के साथ भी उनकी बैठक थी। इन सभी बैठकों में भारत और America के बीच सहयोग को बढ़ाने की बात की गई। लेकिन इस सब के बीच एक और बैठक हुई जिस पर बहुत कम लोगों ने गौर किया। ये बैठक एंटनी ब्लिंकन और भारत की सिविल सोसाइटी के लोगों के बीच हुई। इसमें सामाजिक कार्यकर्ता, वकील और दलाई लामा के प्रतिनिधि शामिल हुए। इस छोटी सी बैठक में America के विदेश मंत्री ने भारत के आंतरिक मुद्दों पर बात करी। ये मुद्दे थे मीडिया की स्वतंत्रता, भारत सरकार के कृषि कानून जिनके खिलाफ दिल्ली की सीमाओं पर किसान आंदोलन कर रहे हैं, इसके अलावा लव जिहाद, नागरिकता संशोधन कानून और अल्पसंख्यकों के अधिकार पर भी बैठक में चर्चा करी गई। ये वो मुद्दे हैं जिनसे America का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये America की बहुत पुरानी आदत है जिसमें वो अपनी ऑफिशियल विजिट को एक तरह के औचक निरीक्षण में बदल देता है और फिर बताता है कि किस देश का लोकतंत्र कितना स्वस्थ है और उसमें कितनी कमियां हैं। और America के विदेश मंत्री ने भी इस परंपरा को अब आगे बढ़ाया है। लेकिन एक सवाल जो उठता है वो ये कि अगर भारत के विदेश मंत्री अमेरिकी दौरे पर जाएं और वहां की सिविल सोसाइटी के लोगों से नस्लवाद, अश्वेत नागरिकों के खिलाफ हिंसा, गन कल्चर और ब्लैक लाइव्स मैटर के मुद्दों पर बात करें तो America का रुख आखिर क्या होगा? क्या America ये बर्दाश्त करेगा कि भारत उसके आंतरिक मामलों में दखल दे और इन मुद्दों पर अपनी राय दे? सच्चाई ये है कि America इसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा। इसी साल जब मई के महीने में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर America के दौरे पर गए थे तो उन्होंने वहां America के विदेश मंत्री और दूसरे अधिकारियों के साथ मुलाकात करी थी और इसके तुरंत बाद वे भारत लौट आए थे। तब उन्होंने America के विदेश मंत्री की तरह वहां ब्लैक लाइव्स मैटर की मुहिम चला रहे लोगों से मुलाकात नहीं करी थी और ना ही उन्होंने America की संसद में 6 जनवरी को भड़की हिंसा पर कोई एक्सपर्ट comment दिया था। भारत चाहता तो वो भी एक अंपायर की तरह America को उसकी गलतियां बता सकता था और उसके आंतरिक मामलों पर नैतिकता और लोकतंत्र का पाठ उसको पढ़ा सकता था। लेकिन हमारे देश ने ऐसा नहीं किया, क्योंकि भारत जानता है कि किसी देश के आंतरिक मामलों पर उपदेश देना उस देश की संप्रभुता को चुनौती देने जैसा है। लेकिन America इस बात को नहीं समझता। America वैसे तो खुद को दुनिया में लोकतंत्र का चैंपियन मानता है, लेकिन वो ये भूल जाता है कि एक इंडिपेंडेंट और संवैधानिक देश के आंतरिक मामलों में दखल देना भी अलोकतांत्रिक ही होता है। भारत में सिविल सोसाइटी के लोगों से मुलाकात के बाद America के विदेश मंत्री ने कहा कि America से शुरू होकर आज हर देश का लोकतंत्र परिपक्व होने की राह पर है।
अब सवाल यह है कि जब सभी देशों का लोकतंत्र परिपक्व होने की राह पर है तो America भारत के आंतरिक मामलों में दखल आखिर क्यों देता है और भारत के लोकतंत्र का उपचार करने के लिए डॉक्टर क्यों बन बैठा है? हालांकि सूत्रों से ये बात भी पता चली है कि भारत ने इस पूरे मामले पर कड़ा रुख दिखाया है और कहा है कि मानव अधिकारों का मुद्दा पूरी दुनिया के लिए एक है और भारत को गर्व है कि उसने इन मुद्दों पर शानदार काम किया और हमारा देश इस पर दूसरे देशों की मदद लेने के लिए भी तैयार है। पाकिस्तान की तरह नहीं या चाइना की तरह नहीं, जो कि अपने दरवाज़ों को बंद करके बैठ गए हैं और कुछ जानकारी भी बाहर देने मतलब बाहर देते ही नहीं। अब इस तरह की अगर बात सामने आएगी कि भाई भारत जब America जाता है तो कोई दूसरा रुख होता है और America जब भारत आता है तो कोई दूसरा रुख होता है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर थोड़ा बहुत तल्खपन तो हमको देखने के लिए मिलेगा ही। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर America अपनी इन हरकतों से कब बाज आएगा, कब वो अपने आप को एक चैंपियन दिखाना बंद करेगा कि भैया देखो हमसे अच्छा तो कोई है ही नहीं, जब तुम्हारे खुद के घर में बर्तनों का बजना कम नहीं हो पा रहा है। जाहिर सी बात है जब खुद का घर शीशे का हो तो दूसरे के घरों के ऊपर पत्थर नहीं फेंका करते। ये बात America को जल्द ही समझ लेनी चाहिए, वरना भारत नहीं तो कोई और देश उसको इस बात का पाठ जरूर पढ़ा देगा, क्योंकि आखिर वो कब तक बड़ा भाई बनने की सोच सोच कर सोच सोच कर दूसरों के मुद्दों को अपना मुद्दा बताएगा और फिर उनका माहौल उड़ाने का काम करेगा। आपका क्या कहना है इस मामले में, मुझे comment करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।